राधे राधे दोस्तों, देखिए ये हमारे यहाँ हो रहा है नवमी का पूजा। वैसे तो ये पूजा नवरात्रि के अष्टमी के ही रात में जग करके होता है, लेकिन इस बार कुछ समस्या की वजह से उस दिन नहीं हो पाया था, तो फिर ये बाद में पूर्णिमा को हमारे यहाँ नवमी का पूजा हुआ है। और इस दिन रात भर जग करके माता जी का पूजा किया जाता है। माता जी बहुत ढेर सारा आशीर्वाद देती हैं। बहुत नए नए तरह के bhojan हमारे घर में बनाए जाते हैं। देखिए ये बना है देसी घी में आटे का halwa बना हुआ है और पांच पूड़ियाँ बनती हैं देसी घी में। सबसे पहले ये पूड़ी और halwa आंचल में आंचल में माता के चढ़ा दिया जाता है। ये हमने दाल को बॉयल कर दिया है और इससे भरने वाली दाल की पूड़ी बनाई जाती है। और भरने वाली दाल की पूड़ी बनाने का ये बहुत ही आसान तरीका होता है। इसको कम से कम छः से सात घंटे दाल, चने के दाल को हम लोग भिगो देते हैं। फिर कुकर में हल्दी और नमक डाल करके दो चार सीटी आने तक उसको पका लेते हैं और सुखाने के बाद भरने के लिए ये हो जाता है। ये मैं बना रही हूँ bakheer, जिसमें मैंने एक कटोरी चावल धुल करके डाल दिया है। और फिर उसके बाद चावल के हिसाब से गुड़ भी इसमें मैं डाल देती हूँ। तो मैंने तो यहाँ पाँच पीढ़िया गुड़ डाल दिया था bakheer में और बस इसको सीटी लगा दिया था एकदम स्लो फ्लेम फ्लेम पर थोड़ी देर तक, मतलब कम से कम छः सात सीटियाँ आने तक पका दिया जाता है। और ये माता जी का आज के आंचल में देखिए देसी घी का पूड़ी और halwa सबसे पहले माता जी के आंचल में रख कर के भोग लगाया जाता है। और मैंने तो वाकई में एहसास किया हुआ है कि जो ये पूजा होता है नवमी का, उसमें माता जी वाकई में आती हैं। कई कई बार हुआ है मेरे साथ ऐसी कुछ कुछ घटनाएं कि मैं मानने पर ये मजबूर हो चुकी हूँ कि वाकई में माता जी इस धरती पर रहती हैं नवरात्रि के टाइम में। तो और ये पूजा करना बहुत ही ज़रूरी होता है। शुद्धक लग जाए या किसी की डेथ हो जाए, बच्चा हो जाए, आप कोई दूसरा पूजा छोड़ सकते हैं, लेकिन इस पूजा को नहीं छोड़ा जाता है। और यहाँ पर देखिए दाल वाली पूड़ी और bakheer हमने बना लिया है। माता जी को भोग लग गया है। सुबह चार बजे से पहले पहले माता जी का विदाई भी हो जाता है। विदाई करने का तरीका ये है कि जल का आचमन करते हुए नीचे गोले गोले आटा से घेरा बना करके उसमें चने के कुछ कुछ दाने रखते हुए कहा जाता है कि माता जी का विदाई होता है और माता जी ढेर सारा आशीर्वाद अपने बच्चों को देते हुए जाती हैं। ऐसे ही करते करते पूरे गेट के बाहर तक कर दिया जाता है और माता जी ढेर सारा आशीर्वाद देती हैं। फिर उसके अगले सुबह तो और भी सब्जियों को बनाना पड़ा था। तो यहाँ पर देखिए हमने बना लिया था katahal ki sabji. बनाया तो बहुत फटाफट था, लेकिन सब्जी बहुत ही अच्छी बनी थी। ये मैंने बना लिया था आलू और टमाटर की सब्जी, क्योंकि हमारे घर के बच्चे katahal नहीं खाते हैं। और ये देखिए bakheer जो हमने रात में बनाया था वही वाला ये bakheer है। खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा बना था। और ये है दाल वाली पूड़ी, ढेर सारा हमने और मम्मी ने मिल करके बना लिया था, जिससे कि ये ये अगले एक दिन तक पूरा पूरा चला। भी ये देखिए हमने अपना थाली को सजा लिया है। अगर आपको मेरा video pasand आए तो प्लीज़ हमारे channel को like subscribe share करना ना भूलें। हमने पूड़ी ले लिया है, katahal ki sabji ले लिया है, आलू का सब्जी ले लिया है, ये हमने ले लिया है bakheer और इसके बाद हमने ले लिया है ये आटे का halwa. यही हमारी थाली है, सबको हमने ऐसे लगा लगा करके थाली दिया था। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ like subscribe share ज़रूर करें। Thank you.